Hi everyone, welcome to our channel Mining Technical. आज हम लोग साहस और वीरता की एक असाधारण कहानी डिस्कस करने वाले हैं। आज हम लोग बात कर रहे हैं RANIGANJ के हीरो श्री Jaswant Singh Gill के बारे में, जिन्होंने वर्ष उन्नीस सौ नवासी में कोयला खदान दुर्घटना में पैंसठ लोगों की जान बचाने के लिए सभी बाधाओं को पार कर लिया। तो चलिए इनके बारे में कुछ जानकारी प्राप्त करते हैं। इनका जन्म अमृतसर के सठियाला में 22 नवंबर उन्नीस सौ उनचालीस को हुआ था। इनकी शुरुआती शिक्षा खालसा कॉलेज में हुई थी। बाद में उन्होंने माइनिंग इंजीनियरिंग की पढ़ाई Indian school of mines Dhanbad से की। बाद में उन्हें Karamchand Thapar and brothers limited company में जॉब ऑफर भी मिला, जहां पर उन्होंने कुछ वर्ष तक काम किया। वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में उन्होंने कोल इंडिया लिमिटेड में इंजीनियर के रूप में काम करना शुरू किया। अब हम लोग बात कर लेते हैं उस दिन के रेस्क्यू ऑपरेशंस के बारे में। यह सब उन्नीस सौ नवासी में शुरू हुआ, जब सबसे बड़ी कोयला खदान दुर्घटनाओं में से एक दुर्घटना वेस्ट बंगाल में हुई, जिसने एक अविश्वसनीय बचाव अभियान को अंजाम दिया। तेरह नवंबर उन्नीस सौ नवासी के दिन वेस्ट बंगाल के RANIGANJ में महावीर कोयला खदान में दो सौ बीस वर्कर्स कार्यरत थे। वे ब्लास्टिंग से कोयला तोड़ रहे थे। जब वे काम कर रहे थे तो ब्लास्टिंग के कारण गलती से खदान की ऊपरी सीम को टच हो गया, जिसके कारण खदान में पानी घुसना शुरू हो गया। कुछ वर्कर्स तो वहां से तुरंत हट गए, लेकिन इकहत्तर माइनर्स बचे रह गए। इकहत्तर में से लगभग छः लोग पानी में डूब गए और पैंसठ लोग बोरवेल में फंसे रह गए। इस हादसे के वक्त Jaswant Singh Gill बतौर एडिशनल चीफ माइनिंग इंजीनियर वहां पोस्टेड थे। जब जसवंत गिल को इस हादसे की खबर लगी तो उन्होंने अपनी जान की फिक्र किए बिना तुरंत उस पानी से भरी खदान में जाने का फैसला किया। गिल ने सबसे पहले वहां मौजूद अफसरों की मदद से पानी को पंप के जरिए बाहर करने की कोशिश की, लेकिन ये तरीका कारगर नहीं रहा। इसके बाद उन्होंने वहां कई बार बोरहोल किए, जिससे खदान में फंसे मजदूरों तक जिंदा रहने के लिए खाना पानी पहुंचाया जा सके। इसके बाद उन्होंने एक ढाई मीटर का लंबा स्टील का एक capsule बनाया और उसे एक बोर के जरिए खदान में उतारा। capsule को बनाने में लगभग दो दिन का निरंतर प्रयास लगा और capsule पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ नवासी की आधी रात तक बनकर तैयार हो चुका था। capsule को घटनास्थल तक लाया गया और वहां मौजूद दो रेस्क्यू पर्सन्स को बचाव प्रक्रिया के बारे में जानकारी दी गई, परंतु वे ऐन वक्त पर वहां से भाग गए। उसके बाद Jaswant Singh Gill ने तत्कालीन चेयरमैन कोल इंडिया लिमिटेड से बातचीत की और capsule के जरिए भूमिगत भाग में जाने की अनुमति मांगी, लेकिन चेयरमैन जसवंत जी की जान जोखिम में डालने को तैयार नहीं थे। लंबी चर्चा के बाद चेयरमैन राजी हुए और उन्होंने सहमति जताते हुए कहा कि जो भी आदमी इन खनिकों को बचाएगा उसका नाम खनन इतिहास में सुनहरे अक्षरों में लिखा जाएगा।
16 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को सुबह ढाई बजे जसवंत गिल capsule में दाखिल हुए और नीचे चले गए। वहाँ बोरवेल में जहाँ पैंसठ खनिक फंसे हुए थे। उनके दिए आइडिया से खदान में एक एक करके लोगों को उस capsule के ज़रिए बाहर निकाल लिया गया और जब तक सभी पैंसठ लोगों को खदान से बाहर नहीं निकाल लिया गया, तब तक Jaswant Singh Gill खुद बाहर नहीं आए। उनके इस असाधारण साहस के लिए गिल को Sarvottam Jeevan Rakshak Padak से सम्मानित किया गया, जो एक नागरिक वीरता पुरस्कार है, जो आमतौर पर मरणोपरांत प्रदान किया जाता है। लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में इसे प्राप्त करके Jaswant Singh Gill ने परंपरा को तोड़ दिया। उस समय के राष्ट्रपति आर वेंकटरमन ने गिल को Sarvottam Jeevan रक्षा पदक प्रदान किया था। इस उपलब्धि के बाद कोल इंडिया लिमिटेड ने उनके सम्मान में 16 नवंबर को रेस्क्यू डे भी घोषित कर दिया। उनके capsule design ने वैश्विक प्रभाव डाला और दुनिया भर में बचाव अभियानों में इसका इस्तेमाल किया गया। गिल को इस बेहतरीन सेवा के लिए इंजीनियर एसोसिएशन के द्वारा वर्ष 2013 में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला। टाटा ग्रुप की तरफ़ से लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी मिला और कई राज्यों तथा संस्थाओं द्वारा उनको पुरस्कृत किया गया। Jaswant Singh Gill की विरासत इन अविश्वसनीय उपलब्धियों के माध्यम से जीवित है और इस रेस्क्यू ऑपरेशंस के लिए उनका नाम Limca book of records in 2005 edition as national record holder for the most successful and largest rescue operation in mining history में दर्ज किया गया। इसके अलावा एक नवंबर 2013 को तत्कालीन केंद्रीय मंत्री श्री प्रकाश जायसवाल ने उनके उल्लेखनीय योगदान को मान्यता देते हुए उन्हें उनचालीसवें कोल इंडिया फाउंडेशन डे के अवसर पर लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया। दुख की बात यह है कि उनका निधन 26 नवंबर 2019 को हो गया, लेकिन उनकी वीरता की कहानी पीढ़ियों को प्रेरित करती रहेगी। और यहाँ साझा करने के लिए कुछ एक और रोमांचक खबरें हैं। इस उल्लेखनीय बचाव मिशन पर एक आने वाली फ़िल्म है जिसका नाम Mission Raniganj है, जो 6 अक्टूबर 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज़ होगी। Jaswant Singh Gill की अविश्वसनीय वीरता के बारे में आज का वीडियो यही समाप्त होता है। Jaswant Singh Gill एक सच्चे नायक थे जिन्होंने बाधाओं को हराया, लोगों की जान बचाई और पीढ़ियों को प्रेरित किया। उनकी कहानी हमें याद दिलाती है कि बहादुरी की कोई सीमा नहीं होती। यदि आपको यह कहानी हमारी तरफ़ से प्रेरणादायक लगी है तो कृपया अधिक उत्साहवर्धक कहानियों के लिए इसे लाइक करें, SHARE करें और SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं ऐसे ही एक और वीडियो में। टिल then as always, जय हिंद, जय भारत।